Hello guys and welcome back to the video. तो गाइस आज हम लोग खेल रहे हैं ROBLOX के अंदर टेक टाइकून सिमुलेटर। तो गाइस ये बहुत ही ज्यादा सिंपल होने वाला है। इसमें अपन लोग को अपने अपने फैक्ट्रीज में जाना है और यहाँ पर दोस्तों हमें अपने बेसमेंट में जाना होगा, ठीक है। ये थोड़ा यूनिक है यार और अपन लोग आज बहुत सारे टेक गैजेट्स प्रिंट आउट करने वाले हैं अपनी फैक्ट्री से और आप लोग रेडी हो जाइए गाइस क्योंकि बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। तो आप लोग देख सकते हो गाइस हम लोगों ने यहाँ पर अपना मैकिंटॉश का जो ड्रॉपर है वो लगा दिया है, या फिर आप असेंबलर कह सकते हो इसको, क्योंकि बेसिकली ये ड्रॉप नहीं होती है मशीन्स के अंदर से, ये यार असेंबल होती है एक फैक्ट्री वर्कर के हाथों में। तो गाइस आप लोग देख सकते हो ये बंदा यहाँ पर बहुत मेहनत कर रहा है, इन चीजों को असेंबल कर करके कन्वेयर बेल्ट पर डालता है और फिर ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स जाकर के सेल होते हैं और एक हैकिंटॉश कंप्यूटर से गाइस, बाय द वे ये एक मैकिंटॉश है लेकिन ये लोग इसको हैकिंटॉश बुला रहे हैं ताकि एप्पल वाले इन लोगों को कॉपीराइट क्लेम ना करे। तो यहाँ पर गाइस हम लोगों को टेन डॉलर्स का प्रॉफिट हो रहा है और अगर ऐसे ही हो चलते रहा तो फिर भाई अपन लोग जल्दी ही यहाँ पर मिलियनेयर्स बन जाएंगे। तो I can't wait for that to happen guys. आप लोग बस देखते जाओ कैसे मैं इस फैक्ट्री को यहाँ पर बड़ा बनाता हूं और उसके बाद अपन लोग नॉन स्टॉप पैसे कमाएंगे। ऑलराइट गाइस, तो आप लोग देख सकते हो अभी हम लोगों के पास अच्छा खासा पैसा हो चुका है, लगभग टू हंड्रेड एंड नहीं एक्चुअली थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टीन डॉलर्स। और इन पैसों का इस्तेमाल करके अब हम लोग खरीदने वाले हैं यहाँ पर अपना आईपॉड वाला तो मैंने खरीद लिया था, आई गेस आईफोन असेंबलर। और गाइस अब इस आईफोन असेंबलर से अपन लोग असेंबल करेंगे यहाँ पर नए नए आईफोन 11, 12, 13, 14 जितने भी टाइप के आईफोन थे सारे के सारे असेंबल होने वाले हैं और हम लोग इनको यहाँ पर बेच करके बनने वाले हैं अमीर। ऑलराइट गाइस, ये देखो यहाँ पर हम लोगों ने कितने सारे लोगों को हायर कर लिया है और अभी भाई हम लोगों के पास सब कुछ बन रहा है guys. I mean Apple TV, MacBook, आपका ड्रोन हो गया, मतलब जो भी कुछ आप सोच सकते हो ना सारी की सारी चीजें, एयरपॉड्स वगैरह भी अपन लोग यहाँ पर असेंबल कर रहे हैं। और ये देखो भाई लाइट्स भी हम लोगों ने लगा दिया यहाँ पर और अब फाइनली यहाँ पर भाई रोशनी आ चुकी है, नहीं तो अंधेरे में काम कर करके गाइस मेरा दिमाग खराब हो गया था। और अब टाइम है दोस्तों यहाँ पर फ्रंट शॉप खरीदने का। तो गाइस ये जो फ्रंट शॉप होने वाला है ना, ये हम लोगों का एक्चुअली में शॉप होने वाला है जहां पर हमारे सारे के सारे प्रोडक्ट जो है अपन लोग यहाँ पर डिस्प्ले पे लगाएंगे और हमारे कस्टमर्स यहाँ पर आकर के यार इन चीजों को खरीदेंगे एक एक करके और हम लोग भाई इससे बहुत ही ज्यादा प्रॉफिट कमाने वाले हैं। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं फ्रंट शॉप को खरीदूं, हम लोगों को यहाँ पर यार एक और चीज खरीदनी है, तो मैं फटाफट से उसको भी यहाँ पर खरीद लेता हूं और उसके बाद जब हमारे पास इनफ पैसे हो जाएंगे तो अपन लोग चलेंगे ऊपर में और सेटअप करते हैं अपनी यार एप्पल शॉप को। ऑलराइट गाइस, तो हमारे पास हो चुके हैं दस हजार डॉलर्स और ये देखो भाई मैंने अभी अभी यार यहाँ पर शीशे लगवाए गाइस और अब हम लोगों ने यहाँ पर यार वॉल्स भी लगवा लिए हैं, लेकिन अभी भी यार एक्चुअली में काफी ज्यादा पैसा चाहिए दोस्तों इस पूरे के पूरे शॉप को कंप्लीट करने के लिए। ऊपर से मैंने सुना है कि ये जो पूरी की पूरी शॉप है ये तीन स्टोरी स्टॉल होने वाली है, यानी कि गाइस अभी हम लोगों ने सिर्फ एक फ्लोर बनाया है, एक्चुअली एक फ्लोर भी नहीं बनाया यार, मतलब एक फ्लोर पे काम स्टार्ट किया है और अभी हम लोगों को दो दो फ्लोर इसके ऊपर और बनाने हैं, उनको भी मैक्स आउट करना है। और भाई भगवान ही मालिक है कि कितना पैसा उसमें खर्चा होगा। भाई भाई मेरा तो पूरा दिमाग खराब हो जाएगा गाइस, लेकिन कोई बात नहीं, अपन लोग यहाँ पर वेट करेंगे और देखते हैं कितना आगे बढ़ पाते हैं।
भाई देखो भाई कितना पैसा हो गया आपके पास, जल्दी जाओ भाई चीजें खरीदो।
ओ तो गाइस हम लोगों के पास 47,000 डॉलर्स हो चुके हैं। वाओ अब इन पैसों से जा करके मैं यार बहुत सारी चीजें खरीदने वाला हूँ। जैसे सबसे पहली तो है एक छत। एक छत खरीदने के बाद गाइस अब हम लोगों को जरूरत है यहाँ पर लाइट्स की, तो फटाफट से लाइट्स खरीदते हैं। फाइनली यहाँ पर थोड़ी रोशनी आ चुकी है। अब रूफ लाइंस खरीदते हैं अपन लोग और उसके बाद और क्या खरीद सकते हैं। हम्म ये बढ़िया है यार, बाई डेकोरेशन ट्रीज। और गाइस अब अपन लोग खरीदेंगे यहाँ पर बेंच और बेंच पे लगाएंगे आईमैक। भाई देख रहे हो कितना सही लग रहा है गाइस। हम लोगों का पहला प्रोडक्ट यहाँ पर शोकेस के लिए हम लोगों ने लगा भी दिया है। अब टाइम है अपने मैकबुक्स को यहाँ पर लगाने का। और भाई ये तो इतनी तेजी से बिकेंगे ना गाइस कि आपको कोई आइडिया भी नहीं है। इससे पहले पता चलेगा ये सोल्ड आउट भी हो जाएंगे। और ये देखो भाई टेबल्स भी हम लोगों ने फाइनली यहाँ पर खरीद ली है। और टेबल पे अब हम लोगों को लगाने हैं प्रोडक्ट्स, और प्रोडक्ट्स के लिए यार वेल पैसा खर्चा होगा गाइस। तो अब मेरे को दोबारा से यहाँ पर इंतजार करने को नहीं, एक्चुअली हमारे पास पैसा है। Wow twelve thousand dollars guys, that's a lot of money. और इन पैसों का इस्तेमाल करके हम लोग यहाँ पर अपने टेबल पे फ्रेश फ्रेश प्रोडक्ट्स पे टेबल लगाएंगे या फिर टेबल पे प्रोडक्ट्स लगाएंगे। और ये देखो भाई कितनी सारी चीजें हो गई, Apple watch, tablets, AirPods, oh my god bro, iPod भी लगा दिया हम लोगों ने, आईफोन्स भी लगा दिए हैं। इनफैक्ट बहुत सारे आईफोन 11 मेरे को दिखाई दे रहे हैं गाइस यहाँ पर। एंड I guess कि ये सारे के सारे हम लोगों ने ब्लू कलर में ऑर्डर दिए थे CHOP.
Frosty भाई मेरे को क्या पता आपने किस कलर में ऑर्डर दिए थे भाई, मेरे से क्यों पूछ रहे हो, आपका दुकान है आप चलाओ।
अबे मैं कंफर्म कर रहा था लेकिन छोड़ो हटाओ, लगता है इस बंदे को यार यहाँ पे बातचीत करने में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। खैर हटाओ गाइस, अपन लोग इससे बढ़िया वाला यहाँ पर अपना APPLE STORE बनाएंगे। हमारे कस्टमर्स को हम लोग प्रीमियम सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। जो भी बंदा हमारे दुकान में आएगा उसको एक आईफोन या फिर एयरपॉड फ्री मिलेगा अगर वो दस हजार डॉलर से ऊपर की शॉपिंग करता है तो। ये कॉम्प्लीमेंट्री गिफ्ट है गाइस। तो अगर आप लोग भी हमारे शॉप में आना चाहते हैं तो जल्दी से उस लाइक के बटन को स्पैम कर दीजिए और चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पे कर दीजिए स्पेशल डिस्काउंट्स के लिए। और गाइस बाहर में भी आप लोग देख सकते हो CHOP भी अपनी यार फैक्ट्री को यहाँ पर, I mean more like shop को जो है बहुत ही अच्छे से डेकोरेट कर रहा है। लेकिन भाई अभी टाइम लगेगा उसको यहाँ पर अपने शॉप को बड़ा करने में। तब तक अपन लोग जाते हैं थोड़ा और पैसा इकट्ठा करते हैं और इस पैसे को यार काम पे लगाते हैं। ओके तो गाइस बहुत देर इंतजार करने के बाद हमारे पास हो चुके हैं one hundred eighty one thousand seven hundred and thirty dollars. लगभग एक घंटा हो गया यार, लेकिन फाइनली हम लोगों ने ये सारे के सारे पैसे कमा लिए। और अब इन पैसों का हम लोग इस्तेमाल करेंगे सेकंड फ्लोर खरीदने में। और सेकंड फ्लोर पे गाइस हम लोगों को क्या देखने को मिलता है? ओ ब्रो यहाँ पर भी वॉल्स खरीदने पड़ेंगे। और ये क्या भाई कन्वेयर बेल्ट, यहाँ पर भी कन्वेयर बेल्ट। ओके छत खरीद लो सबसे पहले तो यार, छत बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर लाइट्स खरीदनी है यार, क्योंकि यार यहाँ पे हर जगह बहुत ज्यादा अंधेरा रहता है दोस्तों। और उसके बाद कन्वेयर बेल्ट, इसका मतलब यहाँ पर भी गाइस पैसों का जो है कमाने के लिए अपन लोग कोई ना कोई असेंबलर को यहाँ पे बैठा सकते हैं और यहाँ पर और टेबल्स लगा सकते हैं। व्हाट, यहाँ पे भी अपन लोग प्रोडक्ट्स बेचेंगे क्या?
Frosty भाई ये टेस्टिंग एरिया होने वाला है भाई, यहाँ पर आप चीजों को टेस्ट करोगे।
ओ तो गाइस यहाँ पर हम लोग कोई भी you know product में अगर डिफॉल्ट निकला या फिर अगर कोई भी तरह का फॉल्ट निकला तो अपन लोग उसको यहाँ पर ठीक कर सकते हैं। और उसके लिए अपन लोग को वेल एक, एक एरिया रखना पड़ेगा ना दोस्तों, क्योंकि कस्टमर को यार अपने डिवाइस में कोई भी टाइप की कंप्लेन आएगी तो वो कहां पर जाएंगे। और वहां तो बिजनेसमैन खरीदने का ऑप्शन आ रहा है।
Frosty भाई वही बिजनेसमैन आपके यार एप्पल का भाई एडवर्टाइज करेंगे, पैसा को मैनेज करेंगे, पैसे को और बढ़ाएंगे भाई।
ओ।
ओके तो गाइस आपने सुना है, ये देखो हमारा मीटिंग रूम भी कितना ज्यादा लाजवाब है दोस्तों। यहाँ पर हर जगह बैठने के लिए चेयर्स है और यहाँ पर सबके पास एक अपना मैकबुक प्रो है गाइस, और टेबल्स पे फ्री में हम लोगों ने आईफोन फेंकी हुई है, क्योंकि क्यों नहीं भाई, अपन लोग एप्पल है, एप्पल के पास बहुत पैसा है दोस्तों। मतलब इतना पैसा है ना कि एक आध भाई कंट्री वगैरह भी खरीद सकते वो लोग, मजाक नहीं कर रहा, सही में वैसा पैसा है उनके पास। तो गाइस अभी के लिए चलते हैं अपन लोग नीचे, और अभी थोड़े और पैसे कमाने पड़ेंगे क्योंकि अभी भी जो हमारा पूरा का पूरा शॉप है भाई वो बहुत ही ज्यादा इनकम्प्लीट है और इसमें बहुत ज्यादा मेंटेनेंस खोज रहा है यार। मतलब अभी तक तो हम लोगों ने कस्टमर सर्विस यार बंदे जो होते वो भी नहीं खरीदे, और अगर वो नहीं खरीदेंगे तो वेल बहुत दिक्कत होगी। वो देखो चॉप ने यार पार्किंग लॉट भी बना लिया, अपन लोग को यहाँ पर यार सही में बहुत काम करना पड़ेगा। मतलब मेरे पास तो पार्किंग लॉट वगैरह भी नहीं है यार, what the hell man.
Frosty भाई टेंशन क्यों लेते हो भाई, आपसे आगे निकल जाऊंगा मैं, देख लेना।
अरे टेंशन मैं क्यों लूंगा भाई, टेंशन तू ले। यहाँ पर सारे के सारे बंदों को यार अपन लोग को खरीदेगा, देख रहे हो कितना सामान अंदर जा रहा है भाई। ओ फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स मिल चुके हैं दोस्तों। तो इन चालीस हजार डॉलर्स का अपन लोग फिर से इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर नई नई चीजें खरीदने के लिए। तो ये रहा हमारा कस्टमर सपोर्ट, और ये क्या है भाई, अच्छा एक और कस्टमर सपोर्ट टीम का बंदा, और यहाँ पर हम लोग सिक्योरिटी गार्ड खरीद लेते हैं। फिर बाहर में अपन लोग यहाँ पे पार्किंग लॉट बना सकते हैं, और फाइनली हमारे पास अपना पार्किंग लॉट भी आ गया है गाइस। जिस दिन का मेरे को बेसब्री से इंतजार था वो आ चुका है। अपन लोग यहाँ पर क्या खरीद सकते हैं, अब सारी चीजें यार यूजलेस है भाई, इनको अपन लोग लास्ट में खरीदेंगे गाइस, क्योंकि अभी के लिए ये मेरे लिए फायदेमंद नहीं है। अभी हमें अपना जो हार्ड अर्न्ड कैश है वो सही जगह पर लगाना होगा।
Frosty भाई आपके यार दुकान में तो कस्टमर्स भी आने शुरू कर दिया भाई।
तो गाइस पार्किंग लॉट खरीदने का यही फायदा होता है कि आपके यार दुकान में कस्टमर्स भी आ जाते हैं, और ये देखो पेंटिंग्स भी खरीद सकते हैं। व्हाट, यानी कि यार ये जो कस्टमर्स है ये हमारे इस दुकान से गाइस सारा का सारा सामान खरीद के जा रहे हैं, और आप देख सकते हो इससे भी हमें पैसा मिल रहा है। यानी कि एक बंदा कम से कम दो से तीन हजार डॉलर की शॉपिंग करता है एक बार में, और उन पैसों से यार अपन लोग और चीजें खरीद सकते हैं। एंड इट्स जस्ट फैंटास्टिक यार गाइस। अब हमें लगता है कि हमारा शॉप यहाँ पर सही से ऑपरेट करना शुरू कर चुका है। वेल मैं मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर बाद, क्योंकि अब हम लोग यार सीधा इसको मैक्स आउट करेंगे और उसके बाद आपको दिखाएंगे कि एक फुल्ली अपग्रेडेड एप्पल शॉप कैसा दिखाई देता है। ऑलराइट गाइस, तो आप लोग देख सकते हो अभी ना अपन लोग ने पूरा का पूरा जो एप्पल शॉप है वो मैक्स कर दिया है। और आप लोग सोच रहे हो कि ये प्रेस्टीज कलर का क्या भाई, ये ब्लू कलर का क्या है मेरे चेहरे पर। तो गाइस एक्चुअली में गेम कंप्लीट होने के बाद ना ROBLOX आपको फोर्स करता है यहाँ पर रीबर्थ लेने के लिए, और अपन लोग के एकदम मुंह पे इन लोगों ने प्रेस्टीज चेप दिया है, तो हम लोग को यार जबरदस्ती यहाँ पर रीबर्थ लेना होगा। एक्चुअली मैंने सारी चीज अनलॉक कर दी है जो अपन लोग अनलॉक कर सकते थे, तो उसकी वजह से दोस्तों हमें यहाँ पर फोर्स किया जा रहा है। बट मैं आप लोगों को बेसिकली बस एक टूर दे देता हूँ, ठीक है, कि अपन लोग ने क्या क्या खरीदा है। तो आपको तो पता ही होगा यार फर्स्ट फ्लोर में हम लोगों ने बहुत सारी चीजें अनलॉक कर ली थी, और ये वही है, ठीक है, कस्टमर सब और भी ज्यादा आ रहे हैं यहाँ पर और चीजें जल्दी जल्दी खरीद करके ले जा रहे हैं। यहाँ पर हमारे आईमैक्स वगैरह रखे हुए हैं जो कि एकदम धड़ाधड़ सेल कर रहे हैं गाइस, और इनसे बेटर भाई कोई भी चीज नहीं बिक रही अभी फिलहाल। तो अब चलते हैं अपने सेकंड फ्लोर पे। तो गाइस जो सेकंड फ्लोर है ना, यहाँ पर आपको याद होगा एक कन्वेयर बेल्ट हम लोगों ने अनलॉक किया था। तो इस कन्वेयर बेल्ट का काम है कि इतना जो पैसा अपन लोग कमा रहे हैं इस पैसे को यार सही तरीके से बैंक तक पहुंचाना भी होता है, और इस पैसे को यार सही से मैनेज भी करना होता है, क्योंकि गाइस अगर इतना पैसा आ रहा है तो बहुत इजीली आप लूज कर सकते हो ट्रैक ऑफ मनी, और उसके बाद भाई मनी जो है वो ऑब्वियसली बर्बाद हो जाएगा। और ये जो दो बंदे ये चेक करने के लिए यहाँ पे बैठे हैं कि मनी जो नोट हमारे पास आ रहा है वो फेक नोट तो नहीं है, यानी कि गाइस काउंटरफिट करेंसी तो हमारे यार एप्पल शॉप में यहाँ पर प्रोवाइड नहीं की जा रही ना, इसीलिए यहाँ पर मैंने इतने सारे बंदे बैठाए हैं। यहाँ पर हम लोग का यूनिफॉर्म भी है गाइस जो कि सारे बंदे पहन करके चलते हैं। और ये रहा गाइस हमारा टेस्टिंग एरिया। यहाँ पर जो भी डिवाइसेस एप्पल कॉर्पोरेशन से आते हैं वो अपन लोग यहाँ पर गाइस चेक करते हैं ताकि कोई भी डिफेक्ट ना मिले। आपको तो मैंने बताया ही था यार। और सारी की सारी चीजों को यहाँ पे सिक्योरिटी चेक किया जाता है गाइस ताकि सब कुछ एकदम फुल्ली फंक्शनल है और ऑपरेशनल है। और ये देखो भाई हमारा पार्किंग लॉट कितना ज्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है गाइस, अभी बाहर से वहां भी चलेंगे थोड़ी देर में, लेकिन फिलहाल के लिए ये रहा हमारा मीटिंग एरिया दोस्तों। और यहाँ पर हमारे जो कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स हैं, जो हमारे you know सीईओज है, पता नहीं जो भी बंदे होते हैं, सीएफओ सीईओज, वो यहाँ पर बैठ करके मीटिंग कर रहे हैं गाइस। देख सकते हो हमारे इंप्लॉइज के साथ उनको समझा रहे हैं कि कैसे यहाँ पर यार जो बिजनेस प्रॉफिट है उनको मैक्सिमाइज किया जा सके। अब चलते हैं गाइस आगे की तरफ। ये देखो हमारा थर्ड फ्लोर, ये थर्ड फ्लोर में सीढ़ी से घुसते के साथ हमें देखने को मिलता है हमारा पर्सनल केबिन। और ये गाइस हम लोगों का ऑफिस है, यानी कि जो ओनर है इस शॉप का उसका ऑफिस यहाँ पर देखने को मिलता है। उसके बाद पीछे की तरफ में यार आपको बहुत सारा वर्क स्पेस देखने को मिलता है, बहुत बड़ा वर्क स्पेस, ठीक है। इसमें यार आराम से सौ बंदे काम कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हो क्यूबिकल्स यहाँ पर बने हुए जहां पर बंदे बैठ करके मस्त अपना पूरा का पूरा ऑफिस का काम कंप्लीट कर सकते हैं। और एकदम जबरदस्त व्यू भी देखने को मिलता है दोस्तों। एक्चुअली ये जो एरिया है ना, ये सिर्फ अच्छे अपन लोग एम्प्लॉइज को देते हैं जो लोग यार ज्यादा सेलिंग करते हैं। और ये एरिया यार जो यंगस्टर लोग आते हैं, जो इंटर्न्स होते हैं, उनको दिया जाता है दोस्तों। जो कंपनी में नए नए यार आए हैं और जिनको यार उतनी ज्यादा समझ नहीं अभी, उनको हम लोग ये एरिया देते हैं। बाकी गाइस बहुत ही ज्यादा सिंपल ऑफिस है, हम लोगों ने ज्यादा यहाँ पर सोना वोना नहीं चिपकाया है दीवार में, ठीक है, क्योंकि पैसों की बचत करना एप्पल का हमेशा से मोटो रहा है। पता नहीं एप्पल पैसा बचा के ले कहा जाता है भाई। मुझे तो लगता है गाइस जमीन के अंदर गड्ढा करते हैं वहीं पे गाड़ देते हैं इन लोग नोटों को। लेकिन खैर हटाओ, अपने को क्या है भाई, अपने को तो यहाँ पे एप्पल शॉप खोलना था। और ये देखो गाइस ये है हमारा पार्किंग लॉट। और यहाँ पर गाइस हमारे सारे के सारे एम्प्लॉइज की जो कार है वो भी मैंने ही खरीदे है दोस्तों। I am not even joking यार, सही में मैंने ही खरीदे हैं। मतलब इस येलो सुपर कार से लेकर के गाइस इस लैम्बोर्गिनी तक सारी की सारी गाड़ियां मैंने ही खरीदी। ऑल्दो मैं चलाता सिर्फ ये वाली हूँ। और आप लोग देख सकते हो कितनी ज्यादा खूबसूरत लग रही है गाइस ROBLOX में यहाँ पर अपन लोग ने लैम्बोर्गिनी गलार्डो खरीद लिया है एप्पल शॉप के लिए। और यार दैट वाज इट गाइस, अभी अपन लोग ने बहुत पैसा यहाँ खर्चा किया है और गेम ने भी बोल दिया भाई तुमने मैक्स आउट कर लिया है तो इसीलिए रहने दो, ठीक है। तो guys I will see you in the next one. Thanks for watching. Video पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Until then stay frosty.